हरे कृष्णा गौरांगी, कैसी हो? क्या तुम मुझे अट नहीं रही है कविता समझा सकती हो? ओके, ठीक है, मैं आता हूँ। हाय गौरांगी।
हरे कृष्णा हरी।
अट नहीं रही है कविता बसंत ऋतु में फागुन मास के बारे में वर्णन है। इसमें कवि कहते हैं कि अट नहीं रही है, यानी समा नहीं पा रही है। क्या समा नहीं पा रही है? आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। आभा यानी शोभा, फागुन की शोभा उसके तन में समा नहीं पा रही है। जैसे कोई, अगर कोई प्लेट हो, कोई कटोरी हो, उसमें तुम सामान भरो और वो जब बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वो बाहर निकलने लगती है, वो उसमें समा नहीं पाती है। उसी तरीके से फागुन में जो उसकी सुंदरता है, जो उसकी शोभा है, वो इतनी ज़्यादा है कि वो उसके अंदर समा नहीं पा रही है, उसके शरीर में समा नहीं पा रही है और वो बाहर निकले जा रही है, पूरे वातावरण में फैली हुई है। कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो। अब ये फागुन की सांस क्या है? इस मौसम में तुम देखोगे कि बहुत सारे पत्ते, फूल, वो सब नए पेड़ पर नए नए बोकल निकले होते हैं, फूल होते, तो इन्हें ही फागुन के सांस कही गई है कि उनकी जो सुगंध है उससे पूरा वातावरण सुगंधित है और यानी हर घर भर गया है। उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, यानी फागुन मास कवि को नभ में उड़ने को पर प्रदान कर दे रहा है। नभ यानी भाव के नभ। कल्पना के आकाश में उड़ने के लिए कवि को फागुन मास पर प्रदान कर देता है। आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है, पत्तों से लदी डाल कहीं हरी कहीं लाल। अब उसकी इतनी शोभा है कि वो आँख हटाने की कोशिश करते हैं पर वो हटा नहीं पाते हैं। पत्तों से लदी डाल यानी इस मौसम में नए नए पत्ते निकले होते हैं, तो वो कहीं हरे होते हैं कहीं लाल होते हैं। कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पम पुष्पमाल। उर उर यानी हृदय, तो हृदय में तो नहीं होगा, तो आप समझ ले हृदय पर, या फिर कभी माला होती है तो वो हृदय तक ही लटक कर आती है। तो कहीं पड़ी है तो कहाँ पर, हाँ, कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल।
यानी ऐसे जो पुष्प है, उस, उन्होंने हल्के पुष्प की माला पहनी हो, वैसा प्रतीत हो रहा है। पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। पाट पाट यानी स्थान स्थान, जगह जगह पर शोभा श्री। श्री यानी भंडार। वैसे श्री तो अनेकार्थी शब्द है, जिसका अर्थ लक्ष्मी देवी भी होता है, लेकिन यहाँ पर भंडार की बात हो रही है। पट नहीं रही है, यानी जो समा नहीं पा रही है। उस, उसकी शोभा का भंडार समा नहीं पा रहा है और पूरे वातावरण में फैला पड़ा हुआ है। इस कविता में मानवीयकरण का, मानवीयकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है, जिसे प्रकृति का मानवीयकरण किया गया है। पुनरुक्ति प्रकाश और अनुप्रास अलंकार तो इन अलंकार का प्रयोग हुआ है।
Thank you so much Gaurangi, तुम हमेशा मेरी मदद करती हो।
Welcome Hari.